नमस्कार, आप देख रहे हैं Ajayastromoneyguru YouTube चैनल और मैं हूं राहुल। आज हम बात करेंगे उत्तर भारत के कॉटन बाजार की स्थिति पर। स्पिनिंग मिलों की सीमित खरीदारी के कारण पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की मंडियों में कॉटन की कीमतें लगातार दूसरे दिन स्थिर बनी रही। इसके साथ ही इन राज्यों में कपास की दैनिक आवक भी रुक गई है। आईसीई कॉटन वायदा के भाव में सोमवार को तेजी दर्ज की गई थी। दिसंबर 2024 वायदा अनुबंध में 1.22 सेंट की बढ़त के साथ उनहत्तर दशमलव दो एक सेंट पर बंद हुआ। मार्च 2025 वायदा अनुबंध में 1.15 सेंट की बढ़त के साथ 70.91 सेंट पर और मई 2025 वायदा अनुबंध में 1.07 सेंट की बढ़त के साथ बहत्तर दशमलव दो सेंट पर बंद हुआ। हालांकि आज आईसीई के इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग में कॉटन की कीमतें कमजोर खुली हैं। उत्तर भारत के कपास उत्पादक क्षेत्रों में मौसम खराब है। विश्व स्तर पर कॉटन का बाजार मंदी का सामना कर रहा है और आईसीई कॉटन वायदा की कीमतें अक्टूबर 2020 के बाद से अपने सबसे निचले स्तर पर आ गई हैं। उत्पादन अनुमान में बढ़ोतरी, मांग में कमी और सट्टेबाजों की सक्रियता ने कीमतों को 70 सेंट के महत्वपूर्ण समर्थन स्तर से नीचे पहुंचा दिया है। इसका असर घरेलू बाजार में भी देखा जा रहा है। घरेलू बाजार में सूती धागे की मांग कमजोर है और निर्यात में भी खास सुधार नहीं है। इसलिए कॉटन की मौजूदा कीमतों में अभी बड़ी तेजी की उम्मीद नहीं है। इन राज्यों में कपास और बिनौला की कीमतें स्थिर बनी हुई हैं। पंजाब एवं हरियाणा लाइन की मंडियों में कपास के भाव 6,700 से 7,100 रुपये प्रति क्विंटल बोले गए, जबकि ऊपरी राजस्थान लाइन में इसके भाव 6,800 से 7,200 रुपये प्रति क्विंटल रहे। बिनौला के भाव पंजाब और हरियाणा लाइन में 3,000 से 3,250 रुपये एवं ऊपरी राजस्थान लाइन में 3,100 से 3,450 रुपये प्रति क्विंटल बोले गए। NCDEX पर अप्रैल 2025 वायदा अनुबंध में कपास की कीमतें 20.5 रुपये घटकर एक हज़ार पाँच सौ तिरसठ रुपये प्रति 20 किलो रह गईं। पंजाब में रुई हाजिर डिलीवरी के भाव 5,800 से 5,825 रुपये प्रति मन, यानी कैंडी के हिसाब से 55,200 से 55,400 रुपये बोले गए। हरियाणा में रुई के भाव हाजिर डिलीवरी के 5,700 से 5,725 रुपये प्रति मन, यानी कैंडी में चौवन हज़ार तीन सौ से चौवन हज़ार पाँच सौ रुपये बोले गए। ऊपरी राजस्थान में रुई के भाव हाजिर डिलीवरी के 5,525 से 5,925 रुपये प्रति मन, यानी कैंडी में बावन हज़ार छह सौ से छप्पन हज़ार चार सौ रुपये बोले गए। राजस्थान के पिलानी में रुई के भाव हाजिर डिलीवरी के 5,525 से 5,925 रुपये प्रति मन बोले गए। लोअर राजस्थान में रुई के भाव हाजिर डिलीवरी के छप्पन हज़ार चार सौ से छप्पन हज़ार छह सौ रुपये प्रति कैंडी रहे।
उत्तर भारत के कपास बाजार में स्थिरता और अंतर्राष्ट्रीय बाजार के प्रभावों के बीच हमें आगे भी बाजार की स्थिति पर नजर बनाए रखनी होगी। अधिक अपडेट के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल Ajayastromoneyguru के साथ। धन्यवाद।